है हले दोस्तों मेरे चैन्वा आपका स्वागत है शबी जनवरी को खांसर ने अपने बच्चों से अपने अपील की थी पूरी वीडियो सुरुष से आंतर जरूर देखें और आज 28 तरीकों खांसर ने फिर से बच्चों से अपने क्या अपील की है उस वीडियो में लाज तक जरूर देखें दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब जरू करें धन्यवार जैहिन देखिए आज 6 जनवरी है इस दिन कोई भी प्रोटेस्ट नहीं होना चाहिए हम ये वीडियो कल भी डाले हुए थे रात में भी उस वीडियो को लगभग 5 लाख लोग देखे तो यूटूब ने उसको हटा दिया इसलिए एक रिक्वेस्ट नहीं हरी स्टूडेंट को ये आदेश है कि आज 26 जनवरी को कुछ भी आप लोग का प्रो प्रोटेस्ट कहीं से भी जायज नहीं है आज 26 जनवरी राष्ट को समर्पित होना चाहिए किसी का भी आज के दिन प्रोटेस्ट नहीं होना चाहिए देखे ये आर रबी एंटीपीची का मामला है आर रबी के लिए आप बाकी जो जिला प्रसासन है या इस्टेट की पुल पुछ रहा है आर रबी ने गलती किया है उससे लोग सवाल पूछ रहे है देखिए अंदोलन में कोई टीचर का ये आंदोलन नहीं है खुद वहां पर जिला प्रसासन गए थी तो पूछने गए थी कि आपका लीडर कोन है ये किसी भी का लीडर का नहीं है ये स्टूडें पिछली बार 26 जनवरी को देखे तो आप लोग किसान जो मैटर हुआ था यहां पर जो ज्हंडा लगाने की बात थी थी हला कि में ज्हंडा पर पहुछना काफी मुस्किल होता है दूरी पर लाए जाता है लेकिन वह घटना बहुत ही गलत हुई थी भारत के साथ इस बार भ गई है हलागी पुलिस भी कई जगा एक-दो जगा स्टूडेंट से कुछ जादे ही मिज़ भी है कि इसे लड़कों का कहना है बस मेंली यही था कि आज यह स्टूडेंट के लिए भींती नहीं उनके आदेश है कोई भी स्टूडेंट प्रसासन को आज के दिन में डिश्ट नहीं कर पाएंगे यांदोलन जोग का हां आप ही समझ रहा है इस चीज बार 90 है कि मेल कर रहा है कि आपके अको मैसेज को अपके मतलब इसको डिलीट किया जाता है इसलिए हम लोग घर बेगर को जैने, युदोर्णी अम कर अठोड कर शो्らे कर दो, जलजर्णी नहीं! जै, और इस नॉचना कैसे, नहीं सक करने, तबिद दुगेच्त जाहिन देखे सारे स्टूडेंट के लिए जो भी रेलवे के स्टूडेंट है उनके लिए आवस्यक सूचना है आपकी सारी मांगों को रखा गया है हम आपकी सारी दुबिध्राओं को क्लियर करते हैं देखे 28 जनवर को किसी भी तरह के किसी भी प्रोटेस्ट में आप हिंसा नौले यह आपके लिए गलत सावित हो जाएगा हम आपकी सारी समस्याओं को ए नंबर रिपीट नहीं करेंगे यूनीक नंबर जो दिया जाएंगे अथा साड़े तीन लाख और लणकों को जोड़ा जाएगा एंटीपीसी वालों की समस्या खतम ग्रूप दी वालों की समस्या थी उनके लिए सीवीटी टू को जो अचानक जोड़ा गया था उस पर भी प्रस्वामत हो गए इसे भी हटा देंगे इस पर पधान मंत्री का इंटर्फेरेंस था जिस वज़े से आसानी से हुआ अब बातों को समझे इसमें गलती रेल मंत्री ये पधान मंत्री के और से नहीं थी इसमें गलती आरार्बी को इस्टूडेंट की समस्याओं से मतलब अरार्बी कुछ चीजों से जूज रही थी उसको इतने बड़े एक्जाम को कंड़क्ट कराने के लिए कोई कंपनी जल्दी नहीं मिल रही थी लेकिन कुछ लोगों का कहना है कि ये राज्यों में हो रहे है चुनाओं के मत्यलजर ऐसा डिसीजन लिया है ये गलत है देखि मत्री का डिसीजन है और इसमें प्रोटेस्ट नहीं करेंगे क्योंकि जब आप प्रोटेस्ट करेंगे तो उसके बीच में कोई दूसरा आदमी आके वालेंस कर देगा आरा में जो ट्रेंग जला दी गई या फिर गया में ट्रेंग जला गई क्या विद्याथी कह सकता है कि कि आर ने किसी दूसरे ने नहीं किया हो चुछेन कोई भुक्ते मीं स्टूडेंट आपके लिए हम खड़े हैं आपकी हर मांगों को हम सुरू से ही उठाते आ हैं लेकिन जब हम वहां जाते हैं मंत्राले में बात करने के लिए या बोर्ड ऑफिस में बात करने लिए तो वह यूटूब वाले हैं कुछ भी लिग देते हैं ऐसे चीजों से आप बचिए किसी भी डिश्टिक का कोई भी लड़का कल कोई भी प्रोटेस्ट या वैलेंस नहीं करेगा हम कोई भी सिख्षक हम हो या कोई टीचर सारे टीचर परशान है कि कल के प्रोटेस्ट को कैसे भी रोक का कहिं की है कोई कोई प्रोटेस्ट नहीं करेंगे आपकी में माना जा चूक है हम बता रहे हैं के पी chiजो के पास पूलिए की स्टूडेंट को यह जो कहना है बाई देखे इस्टूडेंट आप सबने बहुत साथ दिया हम लोग ने भी आपका साथ दिया आपने भी बहुत सारे सारे टीचर्स का भी साथ दिया आप सब लोग को हाथ जोड़ के धन्यवाद कहते हैं लेकिन सारे स्टूडेंट से कहते हैं देखे जो भी लड़कों पर के हुआ है अभी उसको हम लोग लीगल तोर पे देख रहे हैं कि उन्हीं स्टूडेंट के साथ क्या होगा और जो हम लोग के ऊपर एफ आयार हुई है उस पे खुद प्रसासन डियम और एस्पी साथ जो भी पटना के हैं उन्होंने खुद कहा है कि हर पीचर को वह अपने बातो को समझेंगे जब हम लोग वहा बाते करेंगे तो बताएंगे आगे हम लोग पर क्या एक्षन लिया जाता हुए हम आपको बताएंगे हम आपके साथ हैं हमेसा हैं अब हमारी सबसे बड़ी जिम्हारी है कि 28 तारी पर कुछ नहीं होना चाहिए क्योंकि अगर 28 तारी को वापको बता देंगे वरना फरजी निऊज पर आप लोग ध्यान नहीं देंगे आप बावु बात समझें इतना प्रेसर है हमारे घर के लोग ममी परिशान है अगर आप कल को अगर प्रोटेस्ट कर देते हैं या कुछ भी तो हम अपने ममी को समझाने में परिशान होगा एक बताईए हम लोग की फैमिली के उपर क्या वुजरता होगा आप समझे इस चीज को हम इसलिए भीर हर स्टूडेंट को हम हाथ जोड़ते हैं बाबु हम ठीक है फिलहाल अगर पुलिस कुछ भी कारवाई करती है हमारे उपर हम आपको बताएंगे ठीक है ऐसा नहीं है पुलिस हमेशा करते हैं कि जो रेलवे बोर्ड बनाए गया वह एलेक्शन से मोटिवेटेड नहीं है यह पीमों के इंटर्फेयर के बाद इसे बनाए गया हम आप सारे स्टूडेंट जो हमारे साथ खड़े हैं हम आप सबसको भी हम कहते हैं आप लोग को धन्यवाद और प्रसासन क सब्सक्राइब को भी कहते हैं कि अगर हमारे नाम से कोई ID बनी है तो वह हमारी नहीं हो सकती है अगर को अपर आप करियेगा और बढ़े जी का पर आपया और स्टूडेंट सभी कहते हैं देखिए हम आपकी बातों को ले हम अपना सब कुछ दाव पर लगा दिए लेकिन हम आखरी सास तक स्टूडेंट के लिए रहेंगे हम बाजी लगा देगे अपने जान की जब जब बात आएगी हिंदुस्तान की तो कल बात हिंदु फोड़ मचा देंगे और बदनाम होंगे स्टूडेंट और हम लोग कहलाएंगे सिख्छा माफिया जो गरीब बच्चे हैं उनको हम लोग आज भी फिरी में पढ़ाते हैं विकलान बच्चों से हम फीस नहीं दिये हैं लेकिन फिर भी हम लोग को माफिया कहा जाता है और कल को कोई भी हिंसा और बदास नहीं होगी इस प्रोटेश्ट में हम या कोई भी टीचर साथ नहीं है. आपके 28 जनवरी का प्रोटेस्ट किसी भी स्टूडेंट या टीचर का नहीं है वास हम बता दिए आपको पढ़ाई कीजिए और आपका जो रेलवे बोर्ड बठी है वो डिसीजन लेगी क्योंकि इसमें पीमो रेल मंत्री और प्रधान मंत्री इन्वाल्व है जो गलतिया हु झाल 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 झाल